हेलो एवरीवन, ये लाइफ प्रोसेस का फोर्थ वीडियो है और इस वीडियो में हम ह्यूमन डाइजेशन की बात करने वाले हैं। ह्यूमन डाइजेशन में सबसे पहले माउथ में डाइजेशन सलाइवरी जूस की हेल्प से, उसके बाद स्टमक में डाइजेशन गैस्ट्रिक जूस की हेल्प से, और उसके बाद डिओडिनम में जो डाइजेशन होगा उसमें लीवर, पैंक्रियाज और इंटेस्टिनल जूस, इन सब की हेल्प से जिस जो डाइजेशन होगा इसे हम देखने वाले हैं। तो ध्यान रहे कि ये जो आज का लेक्चर है हम इसे काफ़ी डिटेल में करने वाले हैं, क्योंकि एनसीईआरटी में तो ज़्यादा नहीं दिया है, लेकिन जो प्रदीप, दिनेश और लखवीर सिंह एस चांद पब्लिकेशन की जो बुक्स हैं इनमें काफ़ी डिटेल में दिया हुआ है। और कभी-कभी आपके स्कूल में भी, किसी-किसी स्कूल में कुछ-कुछ टीचर्स थोड़ा सा ज़्यादा इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं, इसलिए हमने इस टॉपिक को काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया है। आप इस टॉपिक को करने के बाद टेंथ में दो पेज में ये दिया हुआ है पूरा टॉपिक, पूरे टॉपिक को आप एक एक लाइन आपकी क्लियर हो जाएगी इस पूरे वीडियो को देखने के बाद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डाइजेशन ऑफ फूड। माउथ में डाइजेशन सलाइवरी ग्लैंड की हेल्प से कंप्लीट होता है। माउथ में मैकेनिकल और केमिकल दोनों प्रोसेस के थ्रू फूड का डाइजेशन होता है, यानी कि फूड पार्टिकल्स को यहाँ छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया जाता है और यहाँ जो स्टार्च है उसको भी ब्रेक कर दिया जाता है केमिकली। तो बकल कैविटी में मेनली दो फंक्शन परफॉर्म होते हैं, एक होता है मैस्टिकेशन ऑफ फूड और दूसरा होता है फैसिलिटेशन ऑफ सॉल्विंग। सॉल्विंग का मतलब होता है खाने को निगलना, इसके लिए एक टर्म है डिग्लूटिशन। अब जब फूड माउथ में सलाइवा के साथ मिक्स होता है तो वो एक राउंड शेप का स्ट्रक्चर बनाएगा जिसे क्या बोलेंगे, बोलस। अब ये जो बोलस होगा ये फेरिंग्स से होता हुआ और ईसोफेगस से होता हुआ कहाँ चला जाएगा, स्टमक में। और स्टमक में जाते समय जब ये ईसोफेगस के थ्रू जाएगा तो ईसोफेगस में जो इनवॉलेंट्री मसल्स हैं उनमें सक्सेसिव कॉन्ट्रैक्शन होगा और इसे क्या कहेंगे, इसे कहेंगे पेरिस्टालसिस। तो ये पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट के थ्रू फूड कहाँ पहुँच जाएगा, स्टमक में। अब ईसोफेगस और स्टमक के बीच में कुछ मसल्स हैं जो कि फूड की एंट्री को रेगुलेट करती हैं, और ये जो मसल्स हैं इनको बोलते क्या हैं, गैस्ट्रो ओइसोफेजियल स्फिंक्टर।
तो गैस्ट्रो वर्ड कहाँ से आए? स्टमक से आए और ईसोफेगस से क्या आ गया? ईसोफेजियल। अब स्टमक में क्या डाइजेशन होता है उसको बाद में देखेंगे। पहले ये समझते हैं कि जो सलाइवा सिक्रीट हुआ है उस सलाइवा में कौन-कौन से एंजाइम हैं। तो ध्यान रखना है कि दो एंजाइम हैं, एक है सलाइवरी एमाइलेज और दूसरा है लाइसोजाइम। अब जो सलाइवरी एमाइलेज है इसका फंक्शन है कि ये कार्बोहाइड्रेट, ये कार्बोहाइड्रेट यानी कि स्टार्च जो हम फूड ले रहे हैं उसमें मेनली क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट होता है। और कार्बोहाइड्रेट हम क्योंकि प्लांट से ले रहे हैं तो किस फॉर्म में होता है? स्टार्च की फॉर्म में होता है। तो जो सलाइवरी एमाइलेज है ये स्टार्च को ब्रेक कर देता है किसमें? माल्टोज में। अब ध्यान ये रखना है कि माउथ में कार्बोहाइड्रेट का कंप्लीट डाइजेशन नहीं होगा, केवल थर्टी परसेंट स्टार्च का ही यानी कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन होगा। और सलाइवरी एमाइलेज के लिए हमने क्या नेम दिया है एक और? कार्बोहाइड्रेट स्प्लिटिंग एंजाइम, क्योंकि ये कार्बोहाइड्रेट को ब्रेक कर रहा है। और स्टार्च का माल्टोज में जो कन्वर्जन होगा इसके लिए जो ऑप्टिमम पीएच रिक्वायर्ड होता है वो कितना होता है? सिक्स पॉइंट एट। और सिक्स पॉइंट एट का मतलब क्या हुआ? अगर सेवन पीएच है तो इसका मतलब मीडियम कैसा हुआ? न्यूट्रल। और अगर सेवन से कम हुआ तो ये क्या हो जाएगा? एसिडिक। और सिक्स पॉइंट एट का मतलब हुआ कि बहुत माइल्ड एसिडिक, बहुत कम एसिडिक पीएच हुआ ये। दूसरा एंजाइम जो हमने बताया था वो क्या था? लाइसोजाइम। और लाइसोजाइम क्या करता है? ये एंटीबैक्टीरियल एजेंट होता है, यानी कि फूड में हो सकता है कि कुछ बैक्टीरिया हों जो कि होंगे ही, तो उनको ये किल करने का काम करेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा सलाइवा है वो कैसा होता है? एंटीबैक्टीरियल होता है। इसीलिए अगर हमें कभी चोट लग जाए तो हम वहाँ पे सलाइवा अगर सलाइवा अगर लगा लेते हैं तो वो क्या होता है? एंटीबैक्टीरियल होने की वजह से हमारे लिए बेनिफिशियल होता है। अब बात करते हैं digestion is in stomach. Stomach में गैस्ट्रिक जूस रिलीज होता है और ये जो गैस्ट्रिक जूस है तीन ग्लैंड, तीन सेल्स हैं जो मिल करके सिक्रीशन करती हैं। उस सिक्रीशन को क्या बोलते हैं? Gastric juice. तो ये जो गैस्ट्रिक ग्लैंड है इसमें जो ये थ्री टाइप की सेल्स हैं ये कौन-कौन सी हैं? नंबर वन है mucus neck cell. Mucus neck cell mucus name में ही आ रहा है, ये क्या रिलीज करती है? ये म्यूकस रिलीज करती है। इसके बाद नंबर टू है पेप्टिक और चीफ सेल्स, और ये प्रोएंजाइम पेप्सिनोजेन रिलीज करती है। प्रोएंजाइम का मतलब हुआ ये एंजाइम अभी एक्टिव नहीं है, तो इस एंजाइम का नाम क्या है? पेप्सिनोजेन। जब ये एक्टिव हो जाएगा तब इसका नाम क्या हो जाएगा? पेप्सिन।
इसके बाद सेल नंबर थ्री है पैराइटल और ऑक्सिंटिक सेल्स, और ये जो सेल्स हैं ये क्या रिलीज करती हैं? एच सी एल, और साथ में इंट्रिंसिक फैक्टर। ये जो इंट्रिंसिक फैक्टर है ये किस में हेल्प करता है? ये विटामिन बी ट्वेल्व के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। तो इस तरह से गैस्ट्रिक जूस में, गैस्ट्रिक जूस का जो कंपोनेंट है, जो इसका कंपोजिशन है, उसमें म्यूकस रहेगा और साथ में प्रोएंजाइम जैसे कि पेप्सिनोजन और साथ में एच सी एल और इंट्रिंसिक फैक्टर, इन सबको मिला करके जो फ्लूइड बनेगा उसे क्या बोलेंगे? Gastric juice. अब स्टमक में फूड कितने टाइम के लिए रहता है? चार से पाँच घंटे के लिए रहता है और ये ये वैरी करता है पर्सन टू पर्सन। अब स्टमक में चर्निंग मूवमेंट की हेल्प से, यानी कि पूरा मस्कुलर मूवमेंट जो मसल्स हैं उनमें मूवमेंट होगा, और इसकी हेल्प से जो फूड है पूरी उसमें गैस्ट्रिक जूस अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। और अब ये जो फूड है इसे क्या बोलेंगे? काइम। ध्यान रखना इस वर्ड को, काइम। जब फूड स्टमक में है तब उसका नेम क्या है? काइम। और ये फूड कैसा है? एसिडिक है, क्योंकि क्या रिलीज हुआ है? एच सी एल रिलीज हुआ है। और जब फूड यहाँ से आगे जाएगा, आगे कहाँ? डिओडिनम में। तो डिओडिनम में जब फूड पहुँच जाएगा तो वहाँ पे कैसा हो जाएगा? बेसिक हो जाएगा, और तब उसको बोलेंगे काइल। तो ये दो वर्ड हैं। काइम वर्ड कब यूज़ करेंगे? जब फूड कहाँ रहता है? स्टमक में। और काइल वर्ड किसके लिए यूज़ करेंगे? जब फूड कहाँ पहुँच जाएगा? डिओडिनम में। अब आगे बात करते हैं, ये जो पेप्सिनोजन है ये पेप्सिन में कन्वर्ट कैसे होगा? इसके लिए इसको एसिडिक मीडियम चाहिए होगा, और ये एसिडिक मीडियम कहाँ से मिल जाएगा? एच सी एल से मिल जाएगा। तो पेप्सिनोजन किस में कन्वर्ट हो गया? पेप्सिन में। और इसके लिए हमने क्या वर्ड यूज़ किया है? प्रोटियोलिटिक एंजाइम। इसका मतलब कि पेप्सिन प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम है, तो इसीलिए इसको न, क्या नाम पड़ा इसका? Proteolytic enzyme. अब ये प्रोटीन को ब्रेक करेगा और किस में कन्वर्ट कर देगा? Proteoses and peptones. Proteoses and peptones, यानी कि जो पेप्टाइड बॉन्ड्स हैं वो यहाँ पे ब्रेक होंगे। इसके बाद म्यूकस और बाइकार्बोनेट। म्यूकस और बाइकार्बोनेट जो गैस्ट्रिक जूस में प्रेजेंट है, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, और वो क्या है? ये लुब्रिकेशन और प्रोटेक्शन में हेल्प करता है। किसके प्रोटेक्शन में? अब क्योंकि जो एच सी एल है वो हाईली एसिडिक है, और इतना ज़्यादा एसिड हमारे कहाँ रिलीज़ हो रहा है? स्टमक में रिलीज़ हो रहा है। तो इस एसिड की वजह से जो बाकी दूसरी सेल्स हैं वो डैमेज ना हो जाएं तो उसको बचाने के लिए क्या रिलीज होता है? Mucus and bicarbonate. तो म्यूकस एंड बाइकार्बोनेट की हेल्प से जो बाकी सेल्स हैं उनका प्रोटेक्शन होता है किससे? HCl से। HCl का P, जो यहाँ पे पीएच रहेगा वो पीएच लेवल रहेगा वो कितना रहेगा? 1.8। अब जैसे पेप्सिनोजेन एंजाइम रिलीज हुआ है तो उसी तरह से प्रोरेनिन भी रिलीज होता है। जैसे पेप्सिनोजेन किस में कन्वर्ट हो जाता है? पेप्सिन में। तो उसी तरह से जो प्रोरेनिन है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है? रेनिन एंजाइम में। तो आपको याद क्या रखना है कि स्टमक में एक एंजाइम जो रिलीज हो रहा है उसका नाम क्या है? पेप्सिन, और दूसरा क्या है? रेनिन। थोड़ा सा स्मॉल अमाउंट में लाइपेज एंजाइम भी रिलीज होता है। अब पेप्सिन का तो हमें फंक्शन पता चल गया, रेनिन का क्या फंक्शन है? तो रेनिन जो है ये इन्फेंट्स में, छोटे बच्चों में ये मिल्क प्रोटीन कैसीन होता है, तो ये मिल्क प्रोटीन कैसीन के डाइजेशन में हेल्प करता है। और जो ये लाइपेज है ये किस में हेल्प करेगा? लाइपेज फैट डाइजेशन में हेल्प करता है। तो इस तरह से हमें पता चला स्टमक में मेनली दो एंजाइम रिलीज हो रहे हैं, एक है पेप्सिन और दूसरा क्या है? रेनिन। ध्यान रखना है कि रेनिन की स्पेलिंग में डबल एन आ रहा है क्योंकि एक और रेनिन है जिसमें सिंगल एन रहेगा। इसकी बात हम तब करेंगे जब एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ेंगे। तो अभी आपको ध्यान रखना है कि ये जो रेनिन स्टमक में बन रहा है ये क्या है, इसकी स्पेलिंग में डबल एन है। तो तीन एंजाइम होंगे, पेप्सिन, रेनिन और लाइपेज। अब बात करते हैं digestion in small intestine. Small intestine में, स्मॉल इंटेस्टाइन का जो मस्कुलेरिस लेयर होता है, यानी ये कहें कि स्मॉल इंटेस्टाइन की जो मसल्स होती हैं उनमें काफ़ी मूवमेंट होगा और इस मूवमेंट की वजह से जो फूड है वो अच्छी तरह से यहाँ स्मॉल इंटेस्टाइन में जो भी सिक्रीशंस आ रहे हैं उनसे फूड अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। अब स्मॉल इंटेस्टाइन के जिस पार्ट की हम बात कर रहे हैं वो कौन सा है? डिओडिनम है। तो डिओडिनम में फूड के साथ दूसरे कौन से सिक्रीशंस आके मिक्स होते हैं, तो आपको याद रखना है एक सिक्रीशन आएगा, एक लिक्विड आएगा कहाँ से? लीवर से, और एक कहाँ से आएगा? पैंक्रियाज से, और एक कहाँ से आएगा? खुद इंटेस्टाइन से। तो इस तरह से यहाँ पे तीन सिक्रीशन आ रहे हैं। एक बाइल जूस आ रहा है, कहाँ से? लीवर से। दूसरा पैंक्रियाज से पैंक्रियाटिक जूस आ रहा है, और इंटेस्टाइन, खुद इंटेस्टाइन से क्या आ रहा है? इंटेस्टिनल जूस आ रहा है। ये सब कुछ कहाँ रिलीज हो रहा है? डिओडिनम में। अब ध्यान ये रखना है कि हमने इसके बारे में पहले ही बात कर लिया है कि लीवर से और पैंक्रियाज से जो डक्ट ड्यूडिनम में जाती है वो पहले क्या हो जाती है, ज्वाइन होती हैं, और जब लीवर वाली डक्ट और पैंक्रियाज वाली डक्ट ज्वाइन हो करके कॉमन डक्ट बनाएंगे तो उसका नाम क्या रहेगा, हिपैटोपैंक्रियाटिक डक्ट। हिपैटो वर्ड किसके लिए है, लीवर के लिए है, और पैंक्रियाटिक पैंक्रियाज के लिए। अब सबसे पहले ये जो हमने तीन लिक्विड की बात की है, इसमें सबसे पहले बात करते हैं पैंक्रियाटिक जूस की। पैंक्रियाटिक जूस में ये मैंने यहाँ पे सिक्स एंजाइम्स दिखा रखे हैं। ये सिक्स एंजाइम्स इस पैंक्रियाटिक जूस के अंदर होते हैं। कौन-कौन से हैं? Trypsinogen, chymotrypsinogen, procarboxy peptidase, amylase, lipase and nuclease. हमारे फूड में मेनली थ्री कंपोनेंट्स होते हैं। सबसे ज़्यादा होता है कार्बोहाइड्रेट, उसके बाद होता है फैट और उसके बाद होता है प्रोटीन। अब ये जो सिक्स एंजाइम्स के नेम मैंने बताए, इसमें ट्रिप्सिनोजन, काइमोट्रिप्सिनोजन, प्रोकार्बोक्सी पेप्टाइडेज, ये तीनों जो हैं इनएक्टिव फॉर्म में हैं। और ये जो तीनों हैं ये किसके डाइजेशन में हेल्प करेंगे? तो ये प्रोटीन डाइजेशन में हेल्प करेंगे। फूड में हमने तीन कंपोनेंट आपको बताए, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट। तो भाई प्रोटीन डाइजेस्ट, प्रोटीन को डाइजेस्ट करने के लिए डिओडिनम में कौन-कौन से एंजाइम्स हैं हमारे पास अवेलेबल, उनके नाम तो पता चल गए। अब इसके बाद फैट को डाइजेस्ट करने वाला कौन सा है? तो ये जो लाइपेज फिफ्थ नंबर पे है, ये फैट को डाइजेस्ट करने के लिए। अब कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करने वाला कौन सा है? एमाइलेज। एमाइलेज नेम पहले भी आ चुका है, माउथ में भी रिलीज हुआ था, तो तब उसका नाम हमने क्या बताया था? सलाइवरी एमाइलेज, क्योंकि सलाइवा में था ये। और अब ये फिर से आ रहा है तो इसको क्या बोल सकते हैं? Pancreatic amylase. तो बात ये पता चली कि तीन एंजाइम तो किसके लिए है? प्रोटीन डाइजेस्ट करने के लिए, और एक एंजाइम फैट डाइजेस्ट करने के लिए, फैट या लिपिड, तो उसके लिए क्या है? लाइपेज। और एक एंजाइम कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्ट करने के लिए, उसका नाम क्या है? एमाइलेज। अब जो भी लिविंग सेल्स होंगी, हम फूड जो इंजेस्ट कर रहे हैं उसमें हम फ्रूट्स वगैरह भी ले रहे हैं, तो जो लिविंग सेल्स होती हैं उनके अंदर होता है न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है? Nucleic acid. न्यूक्लिक एसिड यानी कि डीएनए या फिर आरएनए। तो डीएनए और आरएनए को डाइजेस्ट करने के लिए हमारे पास कौन सा एंजाइम है? न्यूक्लियस। तो इस तरह से पैंक्रियाटिक जूस में मेनली जो फूड के तीन कंपोनेंट हैं उनको डाइजेस्ट कर, तीनों को डाइजेस्ट करने के लिए हमारे पास क्या है? एंजाइम है।
अब ध्यान ये रखना है कि जो ट्रिप्सिनोजन है ये इनएक्टिव फॉर्म में है, और जब ये एक्टिव फॉर्म में आएगा तो क्या बन जाएगा? ट्रिप्सिन। जैसे स्टमक में पेप्सिनोजन था वो इनएक्टिव फॉर्म में था, और जब वो एक्टिव हुआ तब उसका नाम क्या हुआ? तब पेप्सिन हुआ। तो उसी तरह से ट्रिप्सिनोजन इनएक्टिव फॉर्म हो गया एंजाइम का, और जब ये एक्टिव होगा तब इसका नाम क्या हो जाएगा? ट्रिप्सिन। अब ये एक्टिव होगा कैसे? तो जो डिओडिनम है यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन, अगर हम इसका क्रॉस सेक्शन कट करें तो जो इसकी सबसे इनर लेयर होगी उसे बोलते हैं म्यूकोसा। म्यूकोसा के अंदर वाली जो लेयर होती है उसे बोलते हैं सब म्यूकोसा। तो जो म्यूकोसा लेयर है वहाँ से एक एंजाइम रिलीज होता है जिसका नाम क्या है? एंटेरोकाइनेज। और ये जो एंटेरोकाइनेज है ये ट्रिप्सिनोजन को किसमें कन्वर्ट कर देगा? ट्रिप्सिन में। और उसके बाद जो ट्रिप्सिन है ये बाकी के जो एंजाइम है काइमोट्रिप्सिनोजन, प्रोकार्बोक्सीपेप्टाइडेज, ये इनको एक्टिवेट कर देगा। तो बात समझ में आ गई आपको कि पहले म्यूकोसा से यानी कि जो इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन का इनर मोस्ट लेयर है वहाँ से एक एंजाइम रिलीज होगा जिसका नाम क्या है? एंटेरोकाइनेज। और ये फर्दर फिर किसको एक्टिवेट कर देगा? काइमोट्रिप्सिनोजन को। तो काइमोट्रिप्सिनोजन जब एक्टिवेट होगा तो उसका नाम क्या हो जाएगा? काइमोट्रिप्सिन। इसी तरह से प्रोकार्बोक्सीपेप्टाइडेज जब एक्टिव होगा तो इसका नाम क्या हो जाएगा? कार्बोक्सीपेप्टाइडेज। जैसे स्टमक में प्रोरेनिन था तो प्रो वर्ड हटा देते हैं तो क्या बन जाएगा? रेनिन, जो उसका एक्टिव फॉर्म है। तो इसी तरह से प्रोकार्बोक्सीपेप्टाइडेज में जो प्रो वर्ड है इसे हटा देंगे तो क्या बन जाएगा? कार्बोक्सीपेप्टाइडेज। अब ध्यान ये रखना है कि फूड अभी आ कहाँ से रहा है? स्टमक से। और स्टमक का जो पीएच था वो कैसा था? Highly acidic. और अब डिओडिनम में कैसा होने वाला है? बेसिक होने वाला है। तो एसिडिक और बेसिक इन दोनों से जो बाकी सेल्स हैं म्यूकोसा की, यानी कि इंटेस्टाइन की जो इनर मोस्ट लेयर में जो सेल्स हैं उनको बचाने के लिए, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे म्यूकस और बाइकार्बोनेट प्रेजेंट हैं। और ये आ कहाँ से रहे हैं? ये पैंक्रियास से आ रहे हैं। तो ध्यान रखना है, म्यूकस और बाइकार्बोनेट कहाँ थे? स्टमक में भी थे प्रोटेक्शन के लिए, और यहाँ भी है प्रोटेक्शन के लिए। और जो यहाँ पे बेसिक पीएच रहेगा वो कितना रहेगा? 7.8, क्योंकि यहाँ जो फैट डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स हैं वो किसमें काम कर सकते हैं? बेसिक पीएच में। अब मैंने आपको बताया कि जो डिओडिनम है, डिओडिनम की जो इनर मोस्ट लेयर है, इनर मोस्ट लेयर उसका नाम क्या बताया गया? म्यूकोसा। और म्यूकोसा के बाद जो अगली लेयर है बाहर की तरफ, उसका नाम क्या है? सब म्यूकोसा। तो सब म्यूकोसा वाली लोकेशन में कुछ ग्लैंड्स होती हैं जिनका नाम क्या है? Brunner's gland. और ये जो ब्रूनर्स ग्लैंड हैं, ये जो अभी मैंने बताया कि यहाँ बेसिक पीएच रहता है, तो बेसिक पीएच को मेंटेन करने में और कौन हेल्प करता है? ब्रूनर्स ग्लैंड भी हेल्प करती हैं। अब बात करते हैं कि जो पैंक्रियाज से एंजाइम्स रिलीज हुए थे वो कैसे कैसे काम करेंगे। तो ध्यान रखिए, स्टमक में प्रोटीन का मेनली डाइजेशन हुआ था। अब जो प्रोटीन का डाइजेशन हुआ है वो किसमें कन्वर्ट हो गया? प्रोटीन प्रोटियो, पेप्टॉन्स और प्रोटियोजेज में। अब हो सकता है कि कुछ प्रोटीन बच भी गया हो, वो नहीं कन्वर्ट हो पाया हो प्रोटियोजेज और पेप्टॉन्स में। तो कुल मिला के जो प्रोटीन वाला कंपोनेंट है उसमें वो प्रोटीन जिनका डाइजेशन नहीं हो पाया और वो प्रोटीन भी जिनका डाइजेशन हो चुका है, किसमें? प्रोटियोजेज और पेप्टॉन्स में। इन तीनों को और भी स्मॉल पार्टिकल्स में ब्रेक करना है। और इसके लिए हमारे पास कितने एंजाइम्स हैं? ये सारा प्रोटीन का कंपोनेंट है, इसको और भी ब्रेक करना है। इसको ब्रेक करने के लिए जो हमारे पास एंजाइम्स हैं वो कितने हैं? तीन हैं। कौन कौन से? ट्रिप्सिन, जो किस फॉर्म में था पहले, इनएक्टिव फॉर्म कौन सा था इसका? ट्रिप्सिनोजेन। दूसरा एंजाइम कौन सा है? काइमोट्रिप्सिन। ये किस फॉर्म में था? काइमोट्रिप्सिनोजेन की फॉर्म में था। और इसी तरह से तीसरा एंजाइम का नाम क्या है? कार्बोक्सी पेप्टाइडेज। ये किस फॉर्म में था? ये प्रो कार्बोक्सी पेप्टाइडेज की फॉर्म में था। तो ये जो तीन एंजाइम्स हैं ये तीनों मिल करके प्रोटीन, पेप्टॉन और प्रोटियोजेज, इनको और ब्रेक करेंगे और क्या बना देंगे? डाईपेप्टाइड। आपको ध्यान रखना है कि प्रोटीन को जब ब्रेक किया तो क्या बना? पेप्टॉन और प्रोटियोजेज। इसको और ब्रेक करेंगे तो क्या बन रहा है? डाईपेप्टाइड। डाईपेप्टाइड को भी अगर ब्रेक कर दिया जाए तो क्या बन जाएगा? Amino acid. तो हमें ये पता होना चाहिए कि प्रोटीन के डाइजेशन का जो लास्ट प्रोडक्ट है वो क्या रहेगा? अमीनो एसिड रहेगा। तो फूड में जो प्रोटीन वाला पार्ट है उसको डाइजेस्ट करने का काम कैसे होगा ये तो देख लिया हमने। अब बात करते हैं कि फूड में जो कार्बोहाइड्रेट, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट अभी कितना डाइजेस्ट हुआ है, माउथ में हुआ था और कितना डाइजेस्ट हुआ था? थर्टी परसेंट। तो अब कार्बोहाइड्रेट को यहाँ डाइजेस्ट करना है। तो कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करने के लिए यहाँ पे हमारे पास जो एंजाइम है उसका नाम क्या है? एमाइलेज। स्पेलिंग में थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन करना है, पैंक्रियाटिक एमाइलेज होगा। तो ये जो पैंक्रियाटिक एमाइलेज है ये पॉलीसेकेराइड को किसमें कन्वर्ट कर देगा? डाइसेकेराइड। अब थोड़ा सा यहाँ पे पहले ये समझ लेते हैं कि पॉलीसेकेराइड और डाइसेकेराइड क्या है। देखिए, पॉली यानी कि बहुत सारे और सैकेराइड का मतलब होता है शुगर। जो कार्बोहाइड्रेट होता है उनको हम क्लासीफाई करते हैं तो तीन तरह का कार्बोहाइड्रेट समझा जा सकता है। एक होता है पॉलीसेकेराइड और एक होता है डाइसेकेराइड और एक होता है मोनोसेकेराइड। हम ज़्यादा डिटेल में इसके बारे में बात नहीं करेंगे, थोड़ा सा ब्रीफ में देख लेते हैं। आपने ग्लूकोज सुना होगा। ग्लूकोज जो है वो क्या है? वो मोनोसेकेराइड है, यानी कि वन शुगर। मोनो यानी वन, सेकेराइड यानी शुगर। अब दो ग्लूकोज अगर मिल जाए तो इसको क्या बोला जाए? डाई बोला जाए। तो इसको ना, इसको क्या बोलेंगे? डाईसेकेराइड। जब दो ग्लूकोज मिल जाते हैं तब क्या बनता है? माल्टोज बनता है। एक ग्लूकोज के लिए क्या वर्ड यूज कर रहे हैं? मोनोसेकेराइड। दो ग्लूकोज मिल गए तो इसके लिए क्या वर्ड यूज कर रहे हैं? डाईसेकेराइड। अब अगर बहुत सारे ग्लूकोज मिल जाएं तो इसके लिए क्या वर्ड यूज करेंगे? पॉलीसेकेराइड। तो जब मैं कहूँ पॉलीसेकेराइड का एग्जाम्पल तो स्टार्च, मैं कहूँ डाईसेकेराइड का एग्जाम्पल तो माल्टोज, और मैं कहूँ कि मोनोसेकेराइड का एग्जाम्पल तो ग्लूकोज। तो ये बात समझ में आ गई कि जो हम कार्बोहाइड्रेट इंजेस्ट कर रहे हैं जब उसको तोड़ा जाएगा तो पहले तो कार्बोहाइड्रेट यानी कि स्टार्च पहले किस में टूटेगा? पहले माल्टोज में टूटेगा। उसके बाद और तोड़ेंगे तो इसमें किस में टूट जाएगा? ये ग्लूकोज में टूट जाएगा। तो यहाँ पास ये जो पैंक्रियाटिक एमाइलेज है ये स्टार्च को किस में कन्वर्ट कर रहा है? ये डाईसेकेराइड में कन्वर्ट कर रहा है। डाईसेकेराइड यानी कि माल्टोज। तो फूड के दो कंपोनेंट का डाइजेशन हो गया, प्रोटीन का हो गया है और कार्बोहाइड्रेट का हो गया है। अब क्या बचा? फैट। तो फैट को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम कौन सा है? लाइपेज। तो फैट को जब हम ब्रेक करते हैं तो पहले किस में टूटेगा? डाइग्लिसराइड में। उसके बाद और तोड़ देंगे तो किस में टूट जाएगा? मोनोग्लिसराइड्स में। तो आपको पता चल गया कि फूड के जो तीन कंपोनेंट हैं इनको जब ब्रेक करते हैं तो ये किस में किस में टूटते हैं। सबसे पहले प्रोटीन, प्रोटीन किस में टूटेगा? पेप्टॉन्स और प्रोटियोजेज में। और तोड़ेंगे तो किस में टूट जाएगा? डाईपेप्टाइड। और तोड़ेंगे तो किस में टूटेगा? अमीनो एसिड। इसी तरह से कार्बोहाइड्रेट किस में टूटेगा? तो पॉलीसैकेराइड पहले टूटेगा डाईसेकेराइड, यानी कि स्टार्च किस में टूट रहा है? माल्टोज में। और तोड़ेंगे तो डाईसेकेराइड किस में टूट जाएगा? मोनोसेकेराइड, यानी कि माल्टोज जो है वो किस में टूटेगा? ग्लूकोज में।
अब बात करते हैं कि जो न्यूक्लिक एसिड है, न्यूक्लिक एसिड यानी कि डीएनए और आरएनए, इसको भी डाइजेस्ट करने के लिए हमारे पास एंजाइम है पैंक्रियाटिक जूस में ही, और उसका नाम क्या है? न्यूक्लिएज। अब आपको ध्यान ये रखना है कि जो न्यूक्लिक एसिड होता है, न्यूक्लिक एसिड जो होता है वो किससे बना होता है? तो वो बना होता है पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स से। पॉलीन्यूक्लियोटाइड से, पॉली यानी बहुत सारे, और न्यूक्लियोटाइड मतलब क्या? तो न्यूक्लियोटाइड जो है वो यूनिट है जो फॉस्फेट, शुगर और बेस से मिलके बनी होती है। ध्यान से सुनिए, मैं कह रहा हूं कि जो न्यूक्लिक एसिड है यानी कि डीएनए, ये कैसे बना है, ये क्या है? तो डीएनए पॉलीन्यूक्लियोटाइड है। डीएनए या फिर आरएनए क्या है? पॉलीन्यूक्लियोटाइड। पॉली यानी बहुत सारे, और न्यूक्लियोटाइड मतलब क्या? फॉस्फेट, शुगर और बेस। तो आपसे कोई पूछे कि भाई डीएनए किस चीज़ से बना हुआ है, तो आप कहेंगे पॉलीन्यूक्लियोटाइड से बना हुआ है। और कोई पूछे न्यूक्लियोटाइड क्या होता है, तो कहेंगे आप फॉस्फेट, शुगर और बेस को मिला करके जो स्ट्रक्चर बनता है उसे बोलते हैं न्यूक्लियोटाइड। अब न्यूक्लिक एसिड पहले जो इसके न्यूक्लियोटाइड्स हैं वो अलग होंगे। पहले आपको जब आप डीएनए या, या आरएनए को तोड़ेंगे तो पहले किस में टूटेंगे ये? न्यूक्लियोटाइड में। उसके बाद न्यूक्लियोटाइड को और तोड़ेंगे तो इसमें से क्या चीज़ अलग हो जाएगी? फॉस्फेट अलग हो जाएगा। और जब फॉस्फेट अलग हो जाएगा तो बचा क्या? शुगर और बेस। तो शुगर और बेस को क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोसाइड बोलते हैं। ठीक है, जैसे एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट आपने सुना होगा। एटीपी में से एक फॉस्फेट हटा दिया जाए तो क्या बन जाता है? एडीपी, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट। वैसा ही कुछ यहाँ हो रहा है, न्यूक्लियोटाइड में से एक फॉस्फेट हटा देंगे तो क्या बन जाएगा? न्यूक्लियोसाइड बन जाएगा। तो ये सारी बात कि कहाँ पे चल रही है, ये सब कुछ हो कहाँ रहा है? डिओडिनम में, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन का जो, जो फर्स्ट रीजन है वहाँ चल रहा है। और अभी हमने डिओडिनम में जो भी एक्टिविटीज चल रही हैं, डिओडिनम में तीन तरह का सिक्रीशन आता है। तो अभी हमने वहाँ जो चल रहा है उसमें किसका रोल देखा? पैंक्रियाज का रोल देखा है। अब डिओडिनम में ही बाइल जूस की वजह से क्या चल रहा है उसकी बात कर लेते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, बाइल जूस कहाँ से रिलीज हो रहा है? लीवर से रिलीज हो रहा है। बाइल जूस में इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट ये है कि बाइल जूस डाइजेशन में हेल्प तो कर रहा है, लेकिन इसमें कोई डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो बाइल है, बाइल में बाइल का कंपोजिशन क्या है? तो इसमें बाइल पिगमेंट्स होते हैं, बिलीरुबिन एंड बिलीवर्डिन। इसमें बाइल सॉल्ट्स होते हैं, कोलेस्ट्रॉल होता है, फॉस्फोलिपिड होता है, लेकिन क्या नहीं होता है? एंजाइम नहीं होता है।
तो ये करता क्या है? तो बाइल बेसिकली जो फैट के बिग ग्लोब्यूल्स होते हैं उनको ब्रेक करता है और स्मॉलर ग्लोब्यूल्स में कन्वर्ट करता है। बाइल क्या करता है? जो फैट के बिग ग्लोब्यूल्स होते हैं उनको ब्रेक करेगा और किसमें कन्वर्ट कर देता है? स्मॉल ग्लोब्यूल्स में। इसके अलावा ये लाइपेज को भी एक्टिव करता है, यानी कि फैट डाइजेशन में हेल्प कर रहा है। एक तो ये फैट को मैकेनिकली तोड़ रहा है, उसको ब्रेक डाउन कर रहा है। दूसरा ये और किसमें हेल्प करता है? ये लाइपेज को भी एक्टिवेट करता है। तो इस तरह से इनडायरेक्ट तरीके से किसमें किसमें भी रोल प्ले कर रहा है? केमिकल डाइजेशन में भी प्ले कर रहा है। तो डिओडिनम में जो भी एक्टिविटीज चल रही हैं उसमें हमने पहले पैंक्रियाज का रोल देखा, फिर हमने लीवर का रोल देखा, और अब हम किसका रोल देखने वाले हैं? इंटेस्टाइन का। तो देखिए, इंटेस्टाइन से जो जूस रिलीज होता है उसका नाम क्या है? इंटेस्टिनल जूस, और इसको क्या बोलते हैं? सकस एंटेरिकस। स्मॉल इंटेस्टाइन का जो इनर मोस्ट लेयर है उसका नाम क्या है? म्यूकोसा। और म्यूकोसा में जो सेल्स होती हैं उनका जो सरफेस होता है वो कैसा होता है? ब्रश लाइक होता है। इनका बॉर्डर कैसा होता है? ब्रश लाइक होता है। इसको क्या बोलते हैं? Brush border cells. और इन्हीं के बीच बीच में कुछ सेल्स होती हैं जिनका काम होता है म्यूकस सिक्रीट करना, इनको क्या बोलते हैं? Goblet cells. तो इनका जो पूरा मिक्स्ड जो फ्लूइड बनता है इन्हें क्या बोलते हैं? इन्हें बोलते हैं इंटेस्टिनल जूस या सकस एंटेरिकस। अब ये जो जूस होता है इसमें कौन-कौन से एंजाइम्स होते हैं? तो इसमें होता है डाइसेकेराइड को तोड़ने वाला एंजाइम, और इसका नाम क्या रहेगा? डाइसेकेराइडेज। जिसको तोड़ना है उसी के उसी के बेस पे इसका नाम है डाइसेकेराइडेज। इसी तरह से डाईपेप्टाइड को तोड़ने वाले एंजाइम को क्या बोलते हैं? डाईपेप्टाइडेज। ठीक, इसके अलावा लाइपेज और न्यूक्लियोसाइडेज। न्यूक्लियोसाइड को तोड़ने के लिए क्या है? न्यूक्लियोसाइडेज। अब ऊपर मैंने आपको जो बताया कि हमारे फूड में तीन कंपोनेंट हैं, कार्बोहाइड्रेट है, फैट है, प्रोटीन है। मैंने ये भी बता दिया कि इनको ब्रेक करेंगे तो जो सबसे लास्ट प्रोडक्ट होगा वो क्या बनेगा। तो जो इंटेस्टिनल जूस होता है ये सब कुछ चल कहाँ रहा है? सब कुछ चल रहा है डिओडिनम में। डिओडिनम में ही पैंक्रियाज से जो सिक्रीशन आ रहा है उसका एक्शन हो रहा है, वहीं पे लीवर से जो जूस आ रहा है उसका भी एक्शन हो रहा है, और वहीं पे इंटेस्टाइन से जो जूस आ रहा है उसका भी एक्शन हो रहा है। लेकिन सबका रोल अलग-अलग है, है ना। तो पैंक्रियाज से जो सिक्रीशन आया था उसने हमारे फूड के तीन कंपोनेंट को तोड़ा था, लेकिन उसको अल्टीमेट उसका ब्रेकडाउन नहीं हुआ था। जैसे प्रोटीन को ब्रेक किया था हमने कहाँ तक? डाईपेप्टाइड तक। लेकिन डाईपेप्टाइड को भी जब और तोड़ेंगे तो क्या बनेगा? अमीनो एसिड बनेगा। तो यानी कि प्रोटीन का हम जब ब्रेक डाउन करेंगे तो जो सबसे लास्ट प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनना है? अमीनो एसिड। तो ये कहाँ बनेगा? बनेगा तो डिओडिनम में ही, लेकिन किसकी हेल्प से बनेगा? तो ये इंटेस्टाइन से जो जूस सिक्रीट हो रहा है उसकी हेल्प से बनेगा। कौन सा एंजाइम इसमें हेल्प करेगा? डाईपेप्टाइडेज। अब देखिए, जो कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट को हमने पॉलीसेकेराइड की फॉर्म में लिया था, इनटेक किया, उसको तोड़ा तो क्या बना? डाईसेकेराइड बना। ऊपर मैंने अभी आपको एक डाईसेकेराइड का नाम बताया था, माल्टोज। अब माल्टोज जैसे ही दो और डाईसेकेराइड अपने पास हैं, लैक्टोज है और सुक्रोज है। माल्टोज के बारे में मैंने बताया था कि माल्टोज को अगर ब्रेक करते हैं तो दो ग्लूकोज मिलते हैं। माल्टोज को अगर ब्रेक करते हैं तो क्या बनते हैं? दो ग्लूकोज बनते हैं। माल्टोज क्या है? डाईसेकेराइड है। और ग्लूकोज क्या है? मोनोसेकेराइड है। तो यानी डाई को तोड़ा तो क्या मिला? मोनो। अब माल्टोज को तोड़ने वाला जो एंजाइम है उसका नाम क्या है? माल्टेज। इसी तरह से लैक्टोज को तोड़ने वाले एंजाइम को क्या बोलते हैं? लैक्टेज। इसी तरह से सुक्रोज को तोड़ने वाले एंजाइम को क्या बोलते हैं? सुक्रेज। ठीक, तो हमने देखा कि भाई प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम कौन है? डाईपेप्टाइडेज है। और कार्बोहाइड्रेट को ब्रेक करने वाला एंजाइम कौन सा है? माल्टेज, लैक्टेज और सुक्रेज। ये तीनों ही किसको डाइजेस्ट कर रहे हैं? कार्बोहाइड्रेट को, क्योंकि माल्टोज, लैक्टोज और सुक्रोज ये क्या है? ये कार्बोहाइड्रेट है। कार्बोहाइड्रेट का ही सेकेंड फॉर्म है। एक तो पॉलीसेकेराइड होता है, पॉली टूटा तो क्या बना? डाईसेकेराइड, और डाईसेकेराइड भी टूटा तो क्या बना? मोनोसेकेराइड। यानी कि लैक्टोज जब टूटता है तो ग्लूकोज और गैलेक्टोज जो लिखा हुआ है इसमें गैलेक्टोज क्या हुआ? मोनोसेकेराइड। तो आपसे अगर मैं पूछूं अच्छा मोनोसेकेराइड्स के एग्जाम्पल बताओ, तो एक तो ग्लूकोज हो जाएगा, इसी तरह से एक गैलेक्टोज हो जाएगा, और इसी तरह से एक क्या हो जाएगा? फ्रुक्टोज। और मैं कहूँ कि अगर डाईसेकेराइड का एग्जाम्पल बताओ तब माल्टोज हो जाएगा, लैक्टोज हो जाएगा और सुक्रोज हो जाएगा। अब बात करते हैं कि जो न्यूक्लिक एसिड था, न्यूक्लिक एसिड को हमने तोड़ के कहाँ तक रख दिया था? न्यूक्लियोटाइड में तोड़ा था, और न्यूक्लियोटाइड को भी किसमें तोड़ दिया था? न्यूक्लियोसाइड में। फिर भी कुछ अगर न्यूक्लियोटाइड बचा हुआ है जो नहीं टूट पाया था न्यूक्लियोसाइड में, तो उसको तोड़ने के लिए न्यूक्लियोटाइडेज एंजाइम है। न्यूक्लियोसाइड को तोड़ने के लिए कौन सा एंजाइम है? न्यूक्लियोसाइडेज। ये बात अभी ऊपर बताई जा चुकी है आपको कि जो न्यूक्लियोटाइड है वो क्या है? फॉस्फेट, शुगर और बेस, नाइट्रोजनस बेस होते हैं। फॉस्फेट, शुगर और नाइट्रोजनस बेस, इन तीनों को मिला के क्या बनता है? न्यूक्लियोटाइड बनता है। और बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड मिला दे तो क्या बन जाता है? तो बन जाता है न्यूक्लिक एसिड, यानी कि डीएनए या फिर आरएनए।
अब हमें अगर न्यूक्लियोटाइड को तोड़ना है तो एंजाइम कौन सा यूज़ करेंगे? न्यूक्लियोटाइडेज। जब इसको तोड़ेंगे तो क्या अलग हो जाएगा? फॉस्फेट अलग हो जाएगा। बचेगा क्या? शुगर और बेस बचेगा। तो शुगर और बेस, इन दोनों को, शुगर और बेस यानी कि नाइट्रोजनस बेस, इन दोनों को साथ में क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोसाइडेज, न्यूक्लियोसाइड बोलते हैं। और न्यूक्लियोसाइड को और तोड़ना है, हम शुगर और बेस को भी अलग करना चाहते हैं, तो इसके लिए कौन सा एंजाइम चाहिए होगा? न्यूक्लियोसाइडेज। तो बहुत आसान है, माल्टोज को तोड़ने के लिए माल्टेज, लैक्टोज को तोड़ने के लिए लैक्टेज, सुक्रोज को तोड़ने के लिए सुक्रेज, न्यूक्लियोटाइड को तोड़ने के लिए न्यूक्लियोटाइडेज, न्यूक्लियोसाइड को तोड़ने के लिए न्यूक्लियोसाइडेज। अब इसके बाद जो फैट को हमने डाइजेस्ट किया था, कहाँ तक तोड़ा था? डाई और मोनोग्लिसराइड तक तोड़ दिया था। किसकी हेल्प से? पैंक्रियाज से जो जूस मिल रहा था उसकी हेल्प से। अब इसको और भी तोड़ना है, तो इसको तोड़ने के लिए एंजाइम का नेम वही रहेगा, लाइपेज। ये स्टार्टिंग से काम कर रहा है, यानी कि जब फैट को हमने डाई और मोनोग्लिसराइड में तोड़ा था तब भी उसका नाम क्या था? लाइपेज ही था। और जब डाई और मोनोग्लिसराइड को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में तोड़ रहे हैं तो अभी भी नाम क्या है? लाइपेज ही है। तो ध्यान रखना है कि फैट को ब्रेक कर रहे हैं तो देखिए फैट टूटेगा तो किसमें पहले टूटेगा? डाई और मोनोग्लिसराइड में। और तोड़ेंगे तो किसमें टूटेगा? फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में। यानी कि फैटी एसिड और ग्लिसरॉल ये क्या है? लास्ट प्रोडक्ट है किसके? फैट के। अब यहाँ जो कुछ भी हमने तोड़ा है इन सबको आगे एब्जॉर्ब करने के लिए कहाँ भेज दिया जाएगा? स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन पार्ट बताए थे, डिओडिनम, जेजुनम और इलियम। तो जो भी सारी अभी एक्टिविटीज़ एंजाइम की चल रही थी, कहाँ चल रही थी? डिओडिनम में। अब जेजुनम और इलियम में क्या होगा? वहाँ होगा एब्जॉर्प्शन।